हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing great. So आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ meesho से kurta and kurta sets. And इस बार मैंने आपके रिक्वेस्ट पे chikankari कुर्ताज भी ऑर्डर किए हैं, तो देखते हैं किस तरह की क्वालिटी और डिज़ाइन है। और जितने भी प्रोडक्ट्स मैं आपको दिखाऊंगी इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो चेकआउट करना मत भूलिएगा। कोड एंड लिंक्स दोनों मिलेंगे। और अगर meesho की ऐप अभी तक आपने डाउनलोड नहीं की है तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। उस लिंक के थ्रू अगर आप फर्स्ट ऑर्डर प्लेस करते हैं तो 30% से लेके 100 रुपीज़ तक का आपको ऑफ मिलेगा ऑन योर फर्स्ट ऑर्डर। चलिए अब जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसा ही कंटेंट आगे देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Now let's get started. So start करते हैं फर्स्ट chikankari कुर्ता से ही, and this is in georgette. Georgette material में मैंने लिया है, बहुत ही प्यारा पैरेट ग्रीन कलर है इसके अंदर। एंड ये जो chikankari वर्क है ये मशीन वर्क है, ये हाथ से किया हुआ नहीं है। You can see पूरे कुर्ते पे फ्रंट पैनल पे आपको ये अच्छी सी एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है। बहुत ही नीट एंड क्लीन एम्ब्रॉयडरी हुई है, कहीं से भी आपको एक भी धागा इधर से उधर नहीं मिलेगा। एंड स्टाइल भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, लेंथ काफ़ी अच्छी है, नी से भी नीचे यानी काफ तक इसके अंदर आ रही है। स्लीव्स है आपको इस तरह की मिल जाती है, यहाँ पर ये प्लेन है और नीचे ये इस तरह का बॉर्डर टाइप है। ये काफ़ी अच्छा मुझे इसका पैटर्न लगा। एंड इसके कट्स भी आप देख सकते हैं, एजेस हैं वो प्लेन नहीं है, ऐसे you know इसके अंदर पैटर्न है। एंड इसमें आपको मिल जाती है लाइनिंग, कॉटन की लाइनिंग नहीं है, ये क्रेप मटेरियल है। एंड मैंने इसे मीडियम साइज़ में लिया है। कलर अच्छा है, फिटिंग भी इसकी अच्छी है एंड जो वर्क है वो काफ़ी अच्छा मुझे लगा। नीचे पैनल पे भी आपको you know ऐसे पूरे आपको वर्टिकल मिल रहा है और नीचे आपको ये हॉरिजॉन्टल पैटर्न मिलता है कढ़ाई में, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये वाला पैटर्न। एंड ये हैंडवर्क नहीं है, हैंडवर्क की मैंने एक और पिक करी है, इसको मैंने वाइट ट्राउज़र्स के साथ ना पेयर किया है। ये भी meesho से है, मैंने पिछले हॉल वीडियो में आपके साथ शेयर किया था। अगर हमने लास्ट वीडियो मिस कर दी है तो कोड मैं अभी भी दे दूँगी आपको उसका। एंड इसके बाद नेक्स्ट जो कुर्ता है, अच्छा मैंने इसके अंदर साइज़ आपको बता दिया था, बट ब्रांड है ये swag India. So yes, made in India है ये, मेड इन इंडिया सारे ही हैं। <laughs> इसके बाद जो सेकंड है वो है kurti from Alina brand. And ये बहुत ही सुंदर पिंक कलर के अंदर है, मोव एंड इस तरह का शेड इसके अंदर आ रहा है। फ्रंट से आप देख सकते हैं पूरे पे इस तरह का पैनल है। You can see काफ़ी अच्छा प्रिंट इसके फ्रंट में आपको मिलेगा। एंड ये इस तरह की वर्टिकल लाइंस है, थोड़ा सा एलोंगेटेड लुक आपको देंगी। काफ लेंथ है, straight kurta with side slit and आपको ये स्लीव्स मिल जाती है 3/4, जिसके ऊपर आपको ये बॉर्डर मिलेगा। यहाँ पे गला जो इसका है वो बहुत ही ज़्यादा you know decent है, बिल्कुल भी डीप नहीं जाएगा and boat neck sort of है। पीछे से आपको इस तरह का की होल मिलता है, तो ये काफ़ी अच्छा पैटर्न मुझे लगा। मैंने इसके नीचे कोई भी लाइनिंग नहीं डाली है, बट आपको ऐसे लगता है इट्स नॉट लाइक इतना सी थ्रू क्योंकि आगे प्रिंट है। पीछे से अगर आपको ऐसे लगता है तो आप इसके नीचे एक न्यूड कलर की स्पैगेटी डाल लीजिए एंड ये are good to go. Alina जो ब्रांड है उसकी क्वालिटी अच्छी होती है, पहनने में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, कॉटन मटेरियल में है, तो आई हाईली रिकमेंड अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हैं। इसको भी मैंने सेम उसी बॉटम के साथ पेयर किया है ऑफ वाइट, जिसमें जो मैंने फर्स्ट वाले में डाला था। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है kurta set and this is from the brand K S U T. ये वाला ब्रांड आपको अमेज़ॉन पे भी मिल जाएगा। इसमें भी मैंने मीडियम साइज़ ही लिया है, टू पीस में ये आता है, कॉटन मटेरियल के अंदर है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है इसकी क्वालिटी कॉटन की एंड जो मलमल वाला होता है। एंड प्रिंट आप देख सकते हैं, कलर आप देख सकते हैं, तो इसके अंदर सी थ्रू का इशू नहीं है। अगेन आपको इसके नीचे लाइनिंग या स्पैगेटी डालने की ज़रूरत नहीं है। फ्रंट में आपको ये गोटा पट्टी की डिटेलिंग मिल जाती है, वुडन बटन्स हैं एंड फिट आप इसका देख सकते हैं, लूज फिट है। इसके अंदर आई थिंक मैं स्मॉल लेती तो मुझे प्रॉपर अच्छे से ज़्यादा अच्छी फिटिंग आती है। यही थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, कुछ ब्रांड्स में मुझे स्मॉल आता है, कुछ में मुझे मीडियम आता है। जैसे ये वाले के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है मुझे स्मॉल लेना चाहिए था। एंड स्लीव्स आपको थ्री फोर्थ मिल जाएगी और यहाँ पर भी गोटा पट्टी की डिटेलिंग हो रखी है। बहुत ही प्यारा कलर है, सिंपल सा एंड you know soft बहुत ज़्यादा है, पहनने में आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसको आप इजीली ना घर पे डाल सकते हैं रेगुलर वेयर में, क्योंकि काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है। साथ में अपने ऑफिस में भी आप इसे कैरी कर सकते हैं विद और विदाउट दुपट्टा। दुपट्टा आपको अपने से लेना पड़ेगा क्योंकि इसके साथ नहीं आता है। एंड इसके साथ ही इस तरह की पैंट्स हैं, नीचे जाके थोड़ी सी टेपर्ड हो जाती हैं और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रिलैक्स हैं। यू कैन सी दोनों तरफ से इसके अंदर इलास्टिक है, तो काफ़ी स्मार्ट है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मटेरियल में है। इसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, तो मैं हाईली रिकमेंड करती हूँ। आप इसको अगर चाहते हैं, आपकी रिक्वायरमेंट है और you know आप सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, इट्स नॉट कि आपके पास ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें और फिर आप मेरी रिकमेंडेशंस पे लिए जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। मैं इसलिए शेयर करती हूँ अगर कोई आ, अगर किसी को रिक्वायरमेंट है या फिर कोई रीसेलिंग बिजनेस के अंदर है तो डेफिनेटली वो ऐसी चीज़ों को पिक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप मेरे वीडियोस एंजॉय कीजिए। <laughs> एंड इसके बाद जो नेक्स्ट है ये है अगेन चिकनकारी कुर्ता जो मैं आपको बता रही थी। First of all georgette material में है, बहुत ही प्यारा you know baby pink colour जो होता है उसके अंदर है। एंड इसके ऊपर पूरे पे आपको ये हैंड एम्ब्रॉयडरी जो होती है ना चिकनकारी वाली वो मिलेगी। गले पे आपको देख सकते हैं शुरू हो जाती है, देन छोटी छोटी बूटियां हैं और फिर जो साइड ये स्लिट्स होती हैं इसके पास भी आपको इस तरह का ये पैटर्न मिल जाता है। फुल स्लीव्स हैं इसकी और स्लीव्स पे भी बूटियां हैं और ये बॉर्डर है। ये साइज़ भैया मैंने मीडियम ऑर्डर किया था और मुझे 42 दे दिया उन्होंने। आई थिंक या तो ये फ्री साइज़ में फोर चीनू कह रहा है आप वीडियो बना लो। <laughs> आ, सो के उठा है अभी वो। तो यहाँ पर क्या है ना, ये 42 साइज़ में उन्होंने मुझे दे दिया है। I don't know कि ये 42 में ही सबको मिलने वाला है या ये मुझे ही गलती से 42 में मिल गया। तो बहुत ही ज़्यादा ढीला है, आप देख सकते हैं कंधे से भी मेरे you know shoulder से भी निकल रहा है और ऐसे भी बहुत ज़्यादा पूरा ढीला ढाला है। 42 तो ऑब्वियसली मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ओवर साइज़ है। मेरे 34 या 36 में पहनती हूँ। तो इस तरह का है। अगर मैं इसकी क्वालिटी की बात बताऊं तो इन this price जो जॉर्जेट है वो भी डिसेंट है, जॉर्जेट की क्वालिटी एंड जो कढ़ाई है उसके अंदर भी फिनिशिंग आपको मिल जाएगी। सो कॉटन थ्रेड के अंदर है, तो ओवरऑल देख के मुझे काफ़ी अच्छा लगा। uh, अगर इसका साइज़ और फिट अच्छा होता तो आपको मेरे पे भी ये देखने में अच्छा लगता। अब ऑब्वियसली अभी तो बहुत ही ढीला है। मैंने इसके साथ you know jewellery वगैरह पेयरअप किया क्योंकि जो आपकी Chikankari kurtis होती है ना उसके साथ आप सिल्वर ज्वेलरी डालते हैं तो वो उसके लुक को और भी ज़्यादा एनहेंस कर देती है। सिंस ये जॉर्जेट का है, बहुत ज़्यादा झीना है, ट्रांजी है, तो इसके लिए आपको लाइनिंग चाहिए, तो लाइनिंग इसके अंदर ऑलरेडी प्रोवाइड की हुई है। इस तरह की सेम कलर की आपको लाइनिंग मिल जाएगी, बट ये लाइनिंग की जो लेंथ है आप देख सकते हैं ये मेरे नी के आसपास आती है और ये जो kurti है वो काफ लेंथ तक है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। I was expecting कि इसकी लेंथ एटलीस्ट इतनी और होती, थोड़ी छोटी हो सकती थी, बट बहुत ज़्यादा छोटी जब होती है तो वो ना लुक इतना अच्छा नहीं आता। तो या यही है इसका, ये अगर लंबा होता तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता। तो अगर आपको ये आ, देख के लुक अच्छा लग रहा है और या क्वालिटी वाइज तो मुझे कुर्ता अच्छा लगा, और जो जो शमीज़ है अंदर वाला वो भी कॉटन मटेरियल में है, तो वो भी आपका अच्छा है। धुलने अभी तो थोड़ा सा ऐसा लग रहा है ना, कॉटन होता है जब इसे वॉश करेंगे तो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा ये। सो या अकॉर्डिंगली आपको अच्छा लग रहा है तो आप बाय कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट और यस लास्ट पीस है, this is again from K S U T brand, और ये भी मैंने मीडियम साइज़ में लिया है। यही वाले कुर्ते का ब्रांड है इसका। <clears throat> ये ब्लू कलर के अंदर मैंने लिया है, कॉटन मटेरियल में है। ये कुर्ता मुझे काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट लगा because ये हाई लो पैटर्न में है, स्ट्रेट कुर्ता है एंड साइड स्लिट है, और नीचे जो पठानी वाला कट होता है ना, गोल वाला, वो है और हाई लो पैटर्न के अंदर है। स्लीव्स भी इसमें पूरी फुल मिलेगी आपको एंड आगे से ये कफ बना हुआ है और इसके अंदर आप ये पैटर्न देख सकते हैं, जो प्रिंट है वो भी ज्योमेट्रिक एंड डिज़ाइनर पैटर्न मुझे लगा। तो ये कॉटन मटेरियल के अंदर है और काफ़ी सॉफ्ट कॉटन मटेरियल है एंड ये इसका बॉटम है एंड बॉटम वाइड लेग है, दोनों तरफ से इलास्टिक आपको मिल जाता है एंड पॉकेट्स इनके अंदर नहीं है। और ये प्रिंट है, वर्टिकल स्ट्रैप जो है ना ये प्रिंट है और इसके ऊपर भी ये प्रिंट है। जो चीज़ मुझे एक अच्छी नहीं लगी वो यही है कि इसके ऊपर You know इस तरह का नहीं है ये। इसके अंदर ये जो पैटर्न है ये सेल्फ में है, ये ऐसा प्रिंट नहीं है जो वॉश करने पे निकल जाएगा। बट इसकी मुझे मतलब मैं श्योर हूँ कि ये एक बार नहीं तो दो बार या तीन बार धुलने के बाद इसका प्रिंट जाना ही जाना है। तो इसलिए मैं अपनी तरफ से ये आपको रिकमेंड नहीं करूँगी। इवन दो इसका डिज़ाइन और कपड़ा सब कुछ मुझे अच्छा लगा, पता नहीं उन्होंने इसका पूरा ख़राब कर दिया इस पर ये प्रिंट करके, प्रिंट नहीं देना चाहिए था। इवन ये प्लेन होता तो भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता। सो गाइज़ ये था आज का कलेक्शन और ये था मेरा रिव्यू। ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा या नहीं, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। सो, आज की वीडियो में यही एंड करती हूँ, बहुत जल्दी मिलती हूँ आपसे in the next one. Till then take care, bye bye.
Description box में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप meesho app को डाउनलोड कर दीजिए। फिर then meesho app पे क्लिक करेंगे तो ये आपको ऐप पे रूट करेगा। You can see काफ़ी सारी कैटेगरीज़ हैं यहाँ पर, जो भी आप देख सकते हैं। मैं कैटेगरीज़ पे क्लिक कर रही हूँ और यहाँ पर आपको फैशन में भी काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी, साथ में home related and kitchen related stuff भी है। तो यहाँ पर मैं ओपन कर रही हूँ कुर्ता सेट। कुर्ता सेट के अंदर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। आप स्क्रॉल करके जो भी आपको पसंद आए किसी भी कैटलॉग पे क्लिक कर सकते हैं। उस कैटलॉग में भी काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं, तो जो आपको पसंद हो वो आप क्लिक करें उस पर एंड then उसके बाद आप उसे ऐड टू कार्ट करेंगे तो साइज़ ऑप्शन मांगेगा। सिंस यहाँ पे सिर्फ एक ही साइज़ था तो मैंने उसको सिलेक्ट कर लिया है। एंड उसके बाद चेकआउट पे क्लिक करेंगे। चेकआउट पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शंस मिलेंगे पेमेंट के, online, cash on delivery, Paytm, जो भी आपको चाहिए वो आप क्लिक करेंगे एंड then proceed कर देंगे।